Hello friends, welcome back to CG job education. दोस्तों, ये जो जानकारी है, ये जो न्यूज़ है, पेपर कटिंग आपको दिखाई दे रहा है, यह मध्य प्रदेश का पेपर कटिंग है। देखिए क्या कहा गया है कि 90 प्रतिशत सरकारी स्कूलों में स्कूलों को बंद करने की तैयारी है। दोस्तों, मैं मध्य प्रदेश की जानकारी आपको इसलिए बता रहा हूँ, आप तक इसलिए साझा कर रहा हूँ क्योंकि लगभग मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ एक दूसरे के समीप राज्य हैं, अर्थात एक दूसरे से जुड़ा हुआ राज्य है। कुछ भी अगर कंडीशन मध्य प्रदेश में बनती है दोस्तों, तो वहाँ छत्तीसगढ़ में भी होता है। जो चीज़ें मध्य प्रदेश में चलती है वही चीज़ें हमारे प्रदेश में भी चलती है। देखिए दोस्तों, मध्य प्रदेश में नब्बे प्रतिशत सरकारी स्कूलों को बंद करने की तैयारी चल रही है। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में भी कोई अन्य नहीं है। अभी वर्तमान में आप सबको पता है कि आत्मानंद की उत्कृष्ट विद्यालय संचालित है। धीरे धीरे जो आत्मानंद के स्कूल है दोस्तों, छत्तीसगढ़ में जितने भी सरकारी स्कूल है उनकी जगह ले रहा है, जिससे कि आने वाले समय में सरकारी शिक्षक के पद की कमी होती जाएगी। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों क्योंकि आप सभी जान रहे हैं कि वर्तमान में जितने भी हाई स्कूल है, हायर सेकेंडरी है, वहाँ पर आत्मानंद के उत्कृष्ट विद्यालय खोले जा रहे हैं और जहाँ पर आपका जो दोस्तों संविदा के आधार पर भर्ती लिया जा रहा है, जो कि प्लेसमेंट कर्मचारी के माध्यम से यह भर्ती लिया जाता है, जो एक वर्ष के लिए वैधता होती है। तो ऐसी स्थिति में हम बिल्कुल कह सकते हैं दोस्तों कि छत्तीसगढ़ में धीरे धीरे आत्मानंद जो है सरकारी शिक्षकों की, सरकारी स्कूलों की जगह ले रहे हैं, जहां पर प्राइवेट स्कूल की तरह सुविधा दिया जा रहा है। तो ऐसे में दोस्तों आने वाले समय में प्रदेश में रोजगार के जो स्तर है घटेंगे। रोजगार तो कम नहीं होंगे दोस्तों, लेकिन सरकारी क्षेत्र में, शासकीय क्षेत्रों में सरकारी शिक्षक के जो पद हैं उनकी संख्या है धीरे धीरे कमी होती जाएगी। देखिए नब्बे प्रतिशत सरकारी स्कूल बंद करने की तैयारी जो मध्य प्रदेश में कैसे चल रही है, वहाँ के शिक्षा विभाग का कहना है दोस्तों कि जितने भी स्कूल है छत्तीसगढ़ में उनमें से नब्बे प्रतिशत स्कूलों को बंद किया जाएगा और जो शेष बचे दस प्रतिशत स्कूल है उसमें जो नब्बे प्रतिशत स्कूलों में जो खर्च फंड खर्च किया जाता है उनको उसमें लगाया जाएगा, अर्थात उन दस प्रतिशत सरकारी स्कूलों को प्राइवेट की तरह सुविधा दिया जाएगा। आठ से दस किलोमीटर की दूर में बच्चे अगर रहेंगे तो प्राइवेट स्कूल बस भी ओपन किया जाएगा जो लाने ले जाने का काम करेंगे। इस प्रकार से कुल जो प्राइवेट स्कूल की तरह फैसिलिटी देने की तैयारी मध्य प्रदेश में चल रही है, जिसकी वजह से दस आपका नब्बे प्रतिशत सरकारी स्कूलों को बंद किया जाएगा। देखिए दोस्तों, बात करें हम वहाँ के नियम की, तो एक संभाग में ही स्टार्टिंग में यह नियम लागू हो जाएगी।
वर्तमान में जो साइकिल वितरण योजना चलता है तो साइकिल वितरण योजना को भी बंद किया जाएगा, क्योंकि प्राइवेट स्कूल ओपन किया जा रहा है, जिसकी वजह से साइकिल के जगह पर उनको बस से लाने जाने की जो सुविधा है प्रदान किया जाएगा। तो ये निर्णय बेरोजगार युवाओं के लिए बिल्कुल ही अच्छी खबर नहीं है दोस्तों, क्योंकि आने वाले समय में ऐसी परिस्थितियाँ अगर बनती है तो सरकारी शिक्षकों के पद घटेंगे। वर्तमान में ये हमारे राज्य में भी संभव है, क्योंकि दोनों जुड़ा हुआ राज्य है। जो नियम एमपी में चलाए जाते हैं वही या उसी के समकक्ष नियम हमारे प्रदेश में भी चलता है। चूँकि इस वर्ष सरकारें अलग है, इस कारण से नियम में भी भिन्नता है, लेकिन आने वाले भविष्य में हम कुछ कह नहीं सकते दोस्तों, नियम कुछ भी हो सकती है। अगर हम बात करें केंद्र की, तो आप सबको ज्ञात होगा कि केंद्र सरकार तमाम चीज़ों को प्राइवेटाइजेशन अर्थात निजीकरण की दौर में शामिल कर रहा है। इसमें से शिक्षा विभाग की भी एक अहम है, उसको भी दोस्तों आने वाले समय में निजीकरण के दौर में शामिल करेंगे। तो ऐसी स्थिति में सरकारी विभाग में अर्थात सरकारी शिक्षकों के जो पद है पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगी। दोस्तों यह छोटा सा चिंतन है। हम आने वाले वीडियोस में अनेकों नई नई जो अपडेट्स हैं आप तक लाते रहेंगे। हमारे चैनल से जुड़े रहें। इजाज़त दें, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।